यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बिल्कुल शुरुआत से सीखने वाले हैं कि भाग को किस तरह से बनाया जाता है। यदि आपको भाग बनाना बिल्कुल भी नहीं आता होगा ना तो भी कोई बात नहीं, इस वीडियो को देखने के बाद आपको भाग बनाना बिल्कुल अच्छे तरह से आ जाएगा और कहीं पर भी भाग बनाने में कोई दिक्कत भी नहीं होगा। इसीलिए मैंने यहाँ पर दो प्रकार के भाग को लिया है। पहला भाग सिंपल है और दूसरा भाग थोड़ा सा हटके है, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक और वो भी बिना भगाए हुए ध्यान से जरूर देखिएगा, तभी आप भाग को बिल्कुल अच्छे तरह से सीख पाएंगे। तो चलिए हम सबसे पहले पहला भाग को बनाते हैं और देखते हैं कि किस तरह से भाग को बनाया जाता है। तो देखिए यहाँ पर हमें तीन से भाग देना है और इतना बड़ा सा संख्या है। तो देखिए भाग देने का सबसे पहला नियम यह होता है कि जिस भी संख्या का हमें भाग देना होता है ना, उस संख्या का एक तरफ पहाड़ा लिख लिया जाता है। यहाँ पर हमें तीन से भाग देना है ना, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर तीन का पहाड़ा लिख लिया हूँ और यहाँ पर नौ से भाग देना है तो नौ का भी पहाड़ा मैं लिख लिया हूँ। अब भाग देकर देखिए, तो देखिए यहाँ पर तीन है ना, एक अंक है ना, तो इधर से हम सबसे पहले एक अंक लेंगे। इधर से क्या हम लेंगे, एक अंक लेंगे। अब हम मिलाएंगे यह कि क्या यह जो तीन है इससे यह वाला अंक बड़ा है या नहीं। तो यह बिल्कुल बड़ा है, देख लीजिए। यदि छोटा होता ना तो हम दो अंक लेते, लेकिन बड़ा है तो हम एक ही अंक लेंगे, ठीक। अब देखिए अब क्या करना है, यह जो तीन है ना इसका हमें पहाड़ा पढ़ना है और देखना है कि तीन के पहाड़ा में कितने बार में छः हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं तीन का पहाड़ा लिखा हूँ, तो मैं तीन का पहाड़ा पढ़ता हूँ, तीन, तीन दूनी का छः। तीन के पहाड़ा में छः जो है कितने बार में आता है, तो दो बार में आता है। तो जितने बार में आया है ना उसको हम लोग यहाँ पर लिखेंगे और छः दो बार में आया है ना तो छः यहाँ पर हम लोग लिखेंगे। अब इसको क्या करना है, इस तरह से पाई पारना है और इसको आपस में घटा देना है। तो देखिए छः में छः घटाएंगे क्या बचेगा, जीरो बचेगा। तो भागा का नियम है कि जब एक ही अंक रहता है ना तो जीरो न देकर इस तरह से क्रॉस का चिन्ह दे दिया जाता है। इसका भी मतलब वही होगा, कुछ भी नहीं। अब हम क्या करेंगे, इस सात को उतारेंगे यहाँ पर। इस सात को मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। अब देखिए अब फिर हम तीन का पहाड़ा पढ़ेंगे और देखेंगे कि तीन के पहाड़ा में सात कितने बार में है। तो देखिए तीन, तीन दूनी छः, तीन का नौ। तीन के पहाड़ा में तो सात है ही नहीं है। तो फिर अब हम क्या करेंगे, तो देखिए जब इस तरह का अंक रहता है कि जो जिससे हम भाग दे रहे हैं उसके पहाड़ा का नहीं होता है, तो क्या किया जाता है, यहाँ पर सात है ना, तो फिर हम तीन के पहाड़ा का सात के नज़दीक वाला अंक लेंगे और सात से कम अंक लेंगे, इससे बड़ा नहीं लेंगे। तो देखिए तीन के पहाड़ा में सात से नज़दीक वाला अंक कौन है और सात से छोटा भी होना चाहिए। तो देखिए तीन, तीन दूनी छः, तीन का नौ। देखिए नौ जो है सात से बड़ा हो जा रहा है, तो सात से छोटा जो है छः है और छः कितने बार में आता है, दो बार में आता है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे दो और यहाँ पर लिखेंगे छः।
और इसको क्या करना है, घटाना है। तो इसको मैं घटा देता हूँ। तो देखिए सात मले छः घटेगा, एक बचेगा। अब ऊपर से क्या उतारना है, अब पाँच को उतारना है यहाँ पर। तो मैं पाँच को यहाँ पर लिख देता हूँ। और हाँ देखिए, यह जो चिन्ह मैं दे रहा हूँ यह कोई ज़रूरी नहीं है, आप मत दीजिएगा, आपको केवल समझाने के लिए मैं यह चिन्ह दे रहा हूँ, ठीक। आप केवल यह वाला दीजिएगा, घटाव वाला चिन्ह। अब देखिए क्या करना है, यहाँ पर पंद्रह है ना, तब हमें फिर से तीन का पहाड़ा पढ़ना है और देखना है कि तीन के पहाड़ा में कितने बार में पंद्रह आता है। तो देखिए तीन, तीन दूनी छः, तीन तिरी के नौ, तीन चौके बारह, तीन पाँचे पंद्रह। तीन के पहाड़ा में पाँच बार में पंद्रह है, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे पाँच और यहाँ पर लिखेंगे पंद्रह। इस तरह से चिन्ह पारेंगे और इसको घटा देंगे। देखिए मैंने आपसे यहाँ पर कहा था ना, जब एक ही अंक रहता है तो जीरो न देकर इस तरह से क्रॉस का चिन्ह दे दिया जाता है। दोनों एक ही अंक हैं। देखिए पाँच में ले पाँच घटेगा जीरो बचेगा, एक में ले एक घटेगा जीरो बचेगा, तो इसलिए हम जीरो न देकर इस तरह से क्रॉस का चिन्ह दे दिए हैं। अब क्या बचा है, अब लास्ट वाला अंक बचा है नौ, तो नौ को मैं यहाँ पर लिखता हूँ या उतारता हूँ, तो यहाँ पर हो जाएगा नौ। फिर से हम तीन का पहाड़ा पढ़ेंगे और देखेंगे कि तीन के पहाड़ा में कितना बार में नौ है। तो तीन, तीन दूनी छः, तीन तिरी का नौ। तीन के पहाड़ा में नौ जो है यह तीन बार में है, तो तीन बार में आता है तो तीन हम लोग यहाँ पर लिखेंगे और नौ हम लोग यहाँ पर लिखेंगे और फिर इसको घटा देना है। सेम टू सेम अंक है तो इस तरह से कट हो जाएगा और हमारा भागा बनकर तैयार हो गया है। और एक बात यहाँ पर जान लीजिए, देखिए भाग देने के बाद जो नीचे में अंक बचता है ना उसे शेष कहते हैं, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। इधर वाला जो अंक आता है ना इसे भागफल कहते हैं। भाग फल माने कि भाग देने के बाद जो फल मिलता है उसे भागफल कहते हैं। और बीच वाला जो संख्या होता है ना इसे भाज्य कहते हैं, भाज्य। और जो इधर वाला संख्या होता है ना जिससे हम लोग भाग दे रहे होते हैं उसे भाजक कहते हैं, भाजक। तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा क्योंकि अभी बहुत काम का चीज़ है। अब दूसरा भाग को समझिए। तो दूसरा भाग हमें नौ से भाग देना है इस संख्या में। तो यहाँ पर एक अंक है तो इधर से हम लोग एक अंक लेंगे। अब मिलाएंगे कि यह वाला अंक जो है इससे छोटा तो नहीं है ना, तो नौ तो इससे छोटा नहीं है, बराबर है, चलिए कोई बात नहीं, अच्छा है। और फिर हम नौ का पहाड़ा में देखेंगे कि नौ कितने बार में आता है। तो देखिए नौ के पहाड़ा में नौ जो है एक ही बार में आ जा रहा है, तो इधर हम लिखेंगे एक और यहाँ पर हम लिखेंगे नौ। इसको हमें क्या करना है, घटा देना है, तो इसको हम घटाएंगे। दोनों एक ही अंक हैं तो इस तरह से क्रॉस का चिन्ह दे देंगे। फिर अगला अंक क्या है, अगला अंक है आठ, तो आठ को हम लोग यहाँ पर लिखेंगे।
अब देखिए आठ जो है नौ से यहाँ पर देखिए छोटा हो जा रहा है और इसी चीज़ को समझाने के लिए मैंने यह भाग लिया है। तो देखिए यहाँ पर आठ छोटा हो जा रहा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एगो और अंक उतारेंगे। देखिए छोटा हो जा रहा है ना, तो इसीलिए हम यहाँ से अब पाँच को भी उतारेंगे यहाँ पर। और हाँ देखिए यहाँ से हम लोग पाँच को भी उतारते हैं यहाँ पर। लेकिन एक बात याद रखिएगा, जब एक साथ हम लगातार दो अंक यहाँ पर लिखेंगे तो यहाँ पर एगो जीरो लगाना पड़ता है, ठीक। तो जब भी आप ऊपर से दो अंक उतारिएगा तो यहाँ पर एगो जीरो लगा दीजिएगा। अब यह जो अंक है पचासी, यह नौ से बड़ा हो गया है। अब हम नौ का पहाड़ा पढ़ेंगे और देखेंगे कि नौ के पहाड़ा में कितने बार में पचासी आता है। देखिए नौ नौ दूनी अठारह, नौ तिरी सत्ताईस, नौ चौका छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, नौ छक चौवन, नौ सत्ते तिरसठ, नौ आठ बहत्तर, नौ नवा इक्यासी और नौ दहा में नब्बे। तो नौ के पहाड़ा हम नौ बार पढ़ रहे हैं तो इक्यासी आ रहा है और दस बार पढ़ रहे हैं तो नब्बे आ रहा है। नब्बे इससे अधिक हो जा रहा है। यह कहने का मतलब यह हुआ कि यह जो है नौ के पहाड़ा में नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इससे थोड़ा सा कम अंक लेंगे, लेकिन इससे अधिक तो नहीं लेंगे ना। तो अधिक वाला नहीं लेंगे, अधिक वाला नब्बे है तो नब्बे नहीं लेंगे, हम इक्यासी लेंगे। और इक्यासी नौ बार में आ रहा है तो यहाँ पर हम लिखेंगे नौ और यहाँ पर हम लिख देते हैं इक्यासी। इसको क्या करना है, आपस घटा देना है। तो देखिए पाँच में लेके घटेगा, यह चार बचेगा, यह सेम टू सेम अंक है तो इस तरह से क्रॉस का चिन्ह दे देंगे। अब ऊपर से उतरेगा क्या, ऊपर से उतरेगा सात, इस सात को हम लोग यहाँ पर उतारेंगे। अब देखिए यह क्या है, यह है सैंतालीस। अब नौ का पहाड़ा पढ़िए और देखिए कि नौ के पहाड़ा में सैंतालीस कितने बार में आता है। तो हम लोग नौ का पहाड़ा पढ़ते हैं तो नौ नौ दूनी अठारह, नौ तिरी सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस, नौ पाँचे पैंतालीस, नौ छक चौवन। कहने का मतलब कि नौ के पहाड़ा में सैंतालीस भी नहीं है, तो हम फिर इससे कम वाला अंक लेंगे। तो इससे कम वाला अंक होता है पैंतालीस और इससे आगे बढ़ते हैं तो चौवन आ जा रहा है, जो कि इससे अधिक है, तो हम पैंतालीस ही लेंगे। तो देखिए पैंतालीस कितने बार में आता है, तो नौ नौ दूनी अठारह, नौ तिरी सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस, नौ पाँचे पैंतालीस। पैंतालीस जो है यह पाँच बार में आता है, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे पाँच और यहाँ पर लिख देते हैं पैंतालीस। अब इसको वापस घटा देना है, तो देखिए सात में ले पाँच घटेगा दो बचेगा और यह सेम अंक है तो यह कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कोई अंक भी नहीं है, लास्ट अंक सात था जिसको हम लोगों ने यहाँ पर उतारा है। अब कोई अंक नहीं है और नीचे में क्या बचा है, दो बचा है, दो तो नौ से कम है, अब भाग नहीं जाएगा। अब हमारा जो भाग है यह बिल्कुल सही तरीका से बनकर तैयार हो गया है। इस तरह से सबसे आसान तरीका से कोई भी भाग को बनाया जा सकता है।
और हाँ, जब भी आप भाग बनाइएगा तो आपके मन में एक सवाल जरूर रहेगा कि जो हमने भाग बनाया है वह सही बना है कि गलत, उसको हम कैसे जानेंगे। उसको भी यदि आप सीखना चाहते हैं तो ज़रा सा रुकिए और यह भी जान लीजिए कि भाग को किस तरह से जांच किया जाता है कि वह सही बना है या गलत। तो देखिए, भाग को जांच करने का एक फार्मूला होता है और फार्मूला यह होता है कि भाज्य बराबर होता है भाजक गुणे भागफल जोड़ शेष। तो भाज्य किसे कहते हैं? तो यह जो भाग का बीच वाला अंक होता है यह भाज्य होता है, यह भी भाज्य है। भाजक किसे कहते हैं? तो जिस अंक से हम भाग देते हैं उसे भाजक कहते हैं। तो यहाँ पर भाजक तीन है और यहाँ पर भाजक नौ है। भागफल किसे कहते हैं? तो भाग देने के बाद जो इधर का अंक आता है उसे भागफल कहते हैं। और शेष किसे कहते हैं? तो नीचे में जो अंक बचता है भाग देने के बाद उसे शेष कहते हैं। तो यहाँ पर कुछ वो नहीं है, यानी कि यहाँ पर शेष जो है यह जीरो है और यहाँ पर शेष जो है वह क्या है? तो वो दो है। तब हम इस भाग को जांच भी कर लेते हैं कि सही बना है या गलत। इस भाग को मैं जांच करता हूँ और इस भाग को आप लोग जांच कीजिएगा। तो देखिए, जांच करने का क्या नियम है। देखिए, यदि इन सभी प्रश्नों को हम हल करेंगे तो यह वाला आ जाएगा। तो देखिए, यहाँ पर भाजक क्या है? तो भाजक तीन है, तो मैं पहले तीन को लिखता हूँ, उसके बाद गुणा है तो गुणा। भागफल क्या है? तो भागफल यह है दो दो पाँच तीन। शेष क्या है? तो देखिए, इसमें शेष जो है यह जीरो है, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ जीरो। और इसको हम लोग हल करेंगे तो यह वाला बीच वाला आ जाएगा ना, तो समझ जाइएगा कि यह वाला भाग सही है। और नहीं आएगा तो मान जाइएगा कि यह वाला भाग जो बना है वह गलत बना है। तो देखिए, तीन का पहाड़ा हम तीन बार पढ़ेंगे, इसको गुणा कराएंगे तो किस तरह से कराएंगे, इसी तरह से ना, या फिर इसको इस तरह से भी करा सकते हैं। यहाँ पर देखिए, इसको पहले मैं लिख देता हूँ दो दो पाँच तीन और गुणा तीन इस तरह से इसको गुणा कराइए तो देखिए, तितिरी का नौ, पाँच तिहाई पंद्रह का पाँच, तीन दूनी का छः, एगो हासिल है तो सात और तीन दूनी छः। देखिए, और इसमें जोड़ना क्या है, जीरो जोड़ना है। तो जीरो जोड़ेंगे तो फिर इतना ही ना आएगा, कोई अंक होता तभी ना इसका मान बदलता। जीरो है तो इसका मान तो बदलेगा नहीं। तो देखिए, यह वाला और यह वाला मिलाइए, क्या दोनों बराबर आया है? तो देखिए बिल्कुल बराबर आया है। यहाँ पर भी है छः, यहाँ पर भी है छः, यहाँ पर सात है तो सात है ये है, पाँच है तो पाँच है ये है और नौ है तो नौ है ये है। कहने का मतलब यह हुआ कि यह जो हमारा भाग बना है बिल्कुल सही बना है। और इस भाग को आप लोग जांच कीजिएगा और हमें बताइएगा कि यह वाला भाग सही बना है या गलत। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। फिर मिलेंगे आपसे बहुत जल्द किसी अगले वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।